Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डबल पॉनीटेल की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। आज की वीडियो में मैं डबल पॉनीटेल बनाऊंगी और ब्रेड वाली पॉनीटेल भी करूँगी। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, हमने ना जशन को Hair Wash करवाया है और Hair Wash करवाने के बाद मैंने उसके बालों में ऑयलिंग की है मस्टर्ड ऑयल से। उसकी भी वीडियो जल्दी ही आएगी। ऑयलिंग मैंने मस्टर्ड ऑयल से की है। सारे टेंगल्स को मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर लिया है क्योंकि टेंगल्स रिमूव करने में आधा घंटा लग जाता है, इसीलिए मैंने वो वीडियो साथ में ऐड नहीं की है, वो मैंने अलग से ऑयलिंग वाली वीडियो बनाई है। तो मुझे बनानी है ट्विन ब्रेड्स। सबसे पहले मैं पॉनीटेल बनाऊँगी। रबड़ बैंड का यूज़ करके डबल पॉनीटेल मुझे करनी है। आप देख सकते हैं कि जशन के बालों में काफ़ी ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है। After hair wash first time जब मैं ऑयलिंग करती हूँ तो उसके बालों में काफ़ी ज़्यादा ऑयल लगता है क्योंकि बाल काफ़ी ड्राई हुए होते हैं। तो टेंगल्स मैंने सारे पहले ही अच्छी तरह से रिमूव कर लिए हैं। उसकी पॉनीटेल इतनी ज़्यादा लंबी थी, ब्रेड उसकी इतनी इतनी लंबी ब्रेड्स बनी थी ना कि अगर किसी गर्ल्स के ऐसे हेयर हो ना, किसी लड़की के ऐसे हेयर हो तो पता नहीं वो अपने बालों को किस तरह से संभालेगी, कोई हेयर स्टाइल करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। पॉनीटेल भी इतनी लंबी उसकी पॉनीटेल थी। तो देखिए, सेंटर पार्टीशन करने के बाद इस तरह से मैं पॉनीटेल कर रही हूँ। येलो वाला सिंपल रबड़ बैंड मैंने यूज़ किया है। टेंगल्स रिमूव करने करने में ही मुझे आधा घंटा लग गया था, इसीलिए मैंने उसकी अलग से वीडियो बनाई है। तो देखिए, सिंपल पॉनीटेल मैंने की है और आप उसके बालों की लेंथ देखिए, इतने लंबे बाल हैं, इतनी सुंदर पॉनीटेल लग रही थी ना कि बस मन कर रहा था कि काश मेरे भी ऐसे बाल हों। इतने सुंदर उसके बाल लग रहे थे, बिल्कुल डार्क ब्लैक कलर के ऑयली हेयर में ये वाली ब्रेड्स तो इतनी सुंदर लग रही थी। तो देखिए, इस पर भी मैंने ये सिंपल वाला वाइट रबड़ बैंड डाला है। तो आप देख सकते हैं कि पॉनीटेल उसकी कितनी ज़्यादा लंबी हुई है, उसके बालों की लेंथ कितनी अच्छी है। ऑयली हेयर में तो ब्रेड्स और भी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं, पॉनीटेल बहुत सुंदर लग रही हैं। तो इसके बाद ना मुझे ब्रेड्स बनानी है। ब्रेड बना दी थी मैंने, आप चाहे तो इस तरह से पॉनीटेल भी अपनी बेटी के बना सकते हैं या फिर बाद में ब्रेड भी बना सकते हैं। तो जब सारे टेंगल्स अच्छी तरह से रिमूव हो गए थे, मैं कॉम्बिंग कर रही थी तो इतना अच्छा लग रहा था ना उसके बालों में कॉम्बिंग करना, ब्रेड बनाना, बड़ा ही मतलब कि अच्छा लग रहा था मुझे। तो ब्रेड्स आप देख सकती हैं कितनी सुंदर उसकी शाइनी ऑयली ब्रेड्स हैं, इतनी लंबी ब्रेड्स हैं कि करने में भी आ, मतलब पाँच मिनट तो मुझे इसको ये ब्रेड वाला हेयर स्टाइल करने में ही लग गए थे। इतनी सुंदर उसकी ब्रेड्स लगी हैं। बट जैसे ही वीडियो ख़त्म हुई है मैंने उसी टाइम उसकी ब्रेड्स को ओपन कर दिया और फिर मैंने उसका जूड़ा किया है।
तो देखिए कितनी सुंदर उसकी ब्रेड है, इतने लंबे उसके बाल लग रहे थे। ऑयली हेयर में ना ये वाला हेयर स्टाइल और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है, ड्राई हेयर में इतना सुंदर चाहे ना लगता। तो देखिए इस तरह से मैंने एक ब्रेड तो बना ली है, इसी तरह से मैं अब दूसरी ब्रेड बना रही हूँ। गाइज़ होप आपने अभी तक वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा, क्योंकि आप सब वीडियो देखते ज़रूर हैं बट लाइक नहीं करते हैं। व्यूज़ के अकॉर्डिंग लाइक तो कुछ भी नहीं आते हैं, आप सब देख लेते हो बट लाइक नहीं करते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, प्लीज़ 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 वीडियो ज़रूर देखिए, एंड तक देखिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए गाइज़ दोनों ब्रेड मैंने बना ली है और लास्ट में भी मैंने ये वाला रबड़ बैंड डाल दिया, बाकी के बाल मैंने खुले ही छोड़े हैं, फोल्ड मैंने नहीं की है ब्रेड। तो देखिए दोनों ब्रेड्स कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। जशन की वीडियो तो आप सब वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो भी अच्छी लगी होगी। आप देख सकते हैं उसकी ऑयली ब्रेड्स कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए थैंक यू, Bye.